आज मैं आपके साथ बहुत सारी पड़तों वाला मसाला लच्छा पराथा की रेसिपी शेयर कर रहे हूँ हलो दोस्तों मैं पूनम आपके अपने क्रेव किचन में स्वागत करती हूँ लच्छा पराठा देखते हैं तो ऐसे लगता है कि इसे बनाना बहुत मुश्किल होगा आज मैं लच्छा पराठा बनाने का सिंपल वे आपके साथ शेयर करूँगी तो चलिए बनाते हैं मसाला लच्छा पराठा रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को प्रेस कीजिए आज की रेसिपी के लिए हमने यहाँ पर डेट कप आटे का लिया है गेहु काटा एक चोथाई कप यहाँ पर मैंने मैदे का लिया है एक चमच यहाँ पर लाल मिर्श का लिया है एक बड़ा चमच कसूरी मेथी लिया है आदा चमच यहां पर मैंने हल्दी पाउडर लिया है, यह मैंने एक चमच लिया है, पावभाजी का मसाला, साथी में आदा चमच यहां पर जीरा पाउडर लिया है, भुना हुआ जीरा पाउडर है, एक चमच धनिया पाउडर लिया है, एक चमच हमने सफेद तिल लिया है, एक उबला हुआ मैंने आलू लिया है, उसे मैंने ग्रेट कर लिया है, यहाँ पर दो चमच हमने उइल के लिए है, नमक अपने जरुरत के हिसाब से यूज करेंगे, और यहाँ पर हमने कुछ घी लिया है, अपने पराठे को सेखने के लिए, तो चलिए बनाते हैं आज का हमा तो सबसे पहले हम आटा ले लेते हैं, साथी में हम इसमें डाल देते हैं मैदा, इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्ज पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, कसूरी मेथी, कसूरी मेथी को थोड़ा सा मैंने हाथों में क्रश कर लिया था, ये हम डाल रही हैं पावभा मसाला के यूज कर रही हूँ, इसके जगा पे आप कोई भी अपना जो पसंद का हो मसाला आप यूज कर सकते हो, जैसे सांबर मसाला डाल सकते हो, आप इसमें मैगी का मसाला भी डाल सकते हो, या गरम मसाला डाल सकते हो, यह हमने लिया है, जीरा पाउडर यह भी डाल देते है और इसमें हम डालेंगे oil, मोहन के लिए, स्वात की अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे और इसमें हम उबले हुए जो आलू हमने लिए हैं, वो भी डाल देते हैं ये डालने से क्या होता है, हमारा प्राठा जो है बहुत ही soft और अच्छा बनता है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो dry चीजे हैं, इने सबको हम अच्छे से पहले mix कर लेते हैं उसके बाद हम इसे पानी डालके गूंड लेंगे तो सारे dry ingredients को हमने mix कर लिया है, अब क्या करेंगे, इसमें पानी डालेंगे और इसका हम एक आठा बना लेंगे तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी ड्यालते हैं और साथी में इसे हम गुंदते जाते हैं आठे को मैंने अच्छे से गुंद लिया है और इसे अब हम 10 मिनिट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं 10 मिनिट हो चुके हैं तो चली हम अपने आठे को ले लेते हैं और पराठा बनाना शुरू करते हैं आठा बहुत अच्छे से बन चुका है तो चली इसमें से हम एक पेडा ले लेते हैं जिस साइज को आपको पराठा बनाना है उसी साब से अपने इसका पेडा लेना है तो मैं इस साइज का बना रही हूँ, तो इस तरह से सुके आटे में हम अपने पेड़े को रोल कर लेते हैं, अच्छे से, और इसकी हम एक बड़ी सी रोटी बना लेते हूँ, तो आप देख सकते हूँ, हमने एक बड़ी सी रोटी बेल ली है, अब क्या करेंगे हम इसके उपर थोड़ा सा घी लगा लेंगे, मैं यहाँ पर घी लगा रही हूँ, अगर आप इस जगा पर ओईल भी लगाना चाहो तो लगा सकते हो, तो अच्छे से हम इसे फैला लेंगे और इसके उपर हम थोड़ा सा सुक्का आटा जो है ना, वो स्प्रिंकल कर देंगे, ऐसा करने से जो लेहज हैं, वो बहुत अच्छे से निकलते हैं, तो इसे भी हम अच्छे से फैला देते हैं, तो सुक्के आटे को भी हमने अच्छे से फैला लिया है, अब हम क्या करेंग हम इसे आगे ले जाएंगे और जो folds हैं उन्हें आप equally करते जाएए ये देखिए बस थोड़ा सा आगे जाना है और फिर इसे fold कर लेना है फिर हम थोड़ा आगे जाएंगे फिर इसे fold कर लेंगे तो इस तरह से हमारा जो है रोल पूरी तरह से हो चुका है अब हम क्या करेंगे इस जगा पे हम फिर से थोड़ा सा घी लगा लेंगे इस तरह से और फिर इसे इस तरह से रख के हमने सिर्फ बस इस तरह से रोल करते जाना है ये देखिए फ्रेंज और जो last का है उसे हम थोड़ा सा नीचे करके इस तरह से दबा देंगे तो ये देखिए हमारा जो है पेडा बन चुका है और अब हम इसके उपर क्या करेंगे इसे थोड़ा सा और अच्छा दिखे ये इसलिए हम इसके उपर क्या करेंगे जो हमने कलोंजी ली है वो हम इसके उपर स्प्रिंकल कर देंगे और साथी में हम इसके उपर थोड़े से सफेद तिल जो हमने लिये हैं वो भी हम इसके उपर स्प्रिंकल कर देते हैं और बस हमारा जो पेडा है रेडी हो गया है तो यहाँ पर हमने दूसरे पराटे को भी इस तरह से बड़ी रोटी में बेल लिया उसके पर हमने घी लगाया और थोड़ा सा हमने सुक्का आटा जो है वो छिड़क लिया इसे अब हम फोल्ड करेंगे वही तरीका है बस थोड़ा सा आगे जाना है और फिर हम इसे इस तरह स प्रेस करेंगे लास्ट में जो यह छोटा रह गया इसे हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे और बस हमने इसे थोड़ा सा इस तरह से दबा लेना है और यहाँ पर हम थोड़ा सा गी लगा लेंगे जरा सा नाम के लिए लगाएंगे और बस इसे फिर हम इस तरह से अच्छे से बिल्कुल गैप नहीं रहना चाहिए, इसे अच्छे से हम रोल करते जाएंगे, यह देखिए, साथ ही में बिल्कुल इसको, और यह जो लास्ट का पोर्शन है, इसे हम मीचे की तरफ दबा देंगे, और बस हाथों से हम इसे हलका सा इसे दबा देंगे, और इसके उपर अब ह सफेद तिल, तो इस तरह से सारे पेड़े जो हैं मैं तयार करके रख लूँगी और फिर एक साथ इने बेल के हम सेक लेंगे, तो दोस्तों हमने इस तरह से कुछ पेड़े बना लिये हैं, तो चलिए इने अब हम बेलते हैं और सेक लेते हैं, इसे अब हम बेल लेंगे, तो तवा हमने गरम करने के लिए रख दिया है, तो यह देखिए फ्रेंड्स हमने इसे बेल लिया है, चले इसे हम तवे पे डालते हैं, तवा गरम हो चुका है, तो हम क्या करेंगे, हमारे प्राठे को जो तिल वाला साइड है, इसे उपर रखेंगे, और इस तरह से इसे हम तवे लगा देती हूं, घी लगाके इसे हम फिर से पलट देंगे और अच्छे से इसे हम सेक लेंगे, तो हम इस तरब भी थोड़ा सा घी लगा देते हैं और पराठे को हम पलट लेते हैं, ये देखिए फ्रेंट्स कितना बढ़िया सा हमारा लच्छादार पराठा बन के तयार हो पराटे को नीचे उतारके मैं आपको इसकी लेयर्स दिखाती हूँ कि लेयर्स कैसी बनी है इसकी, तो चलिए इसे हम उतार लेते हैं, लच्छेदर मसाला पराटा हमारा बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, और यह देखी मैंने इसे अचार के साथ और कैरी के खटे मिठे मुरब करेंगे गरम-गरम आप इसे अचार के साथ, मुरब्बे के साथ, किसी सबजी के साथ, किसी के साथ भी सर्फ कर सकते हूँ, उमीद करती हूँ आपको यह पराटे की रेसिपी पसंद आई होगी, रेसिपी पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल को की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी फिर जल्द ही मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ